गेवू, जेश्ट, रगू, रफू, हाई, नैस, तो गाईस आपने नोटिस किया होगा कि इस वर्ड में जी का उच्चारा गा हुआ है, इस वर्ड में जी का उच्चारा जा हुआ है, इस वर्ड में जी का उच्चारा गा हुआ है, और इस वर्ड में जी का उच्चारा फा silent है so guys इस वीडियो मैं आपको यही समझाने वाला हूँ कि जी का उच्छारा कब क्या करते हैं और जी कब silent रहता है so guys जी पढ़ने के rules जानने के लिए इस वीडियो को पूरा अंतक देखिए वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like and share कीजिए और चैनल पर पहली वार आएं तो पिली चैनल को subscribe कीजिए तो आप वीडियो शुरू करते हैं तो guys अब समझे जी उच्छारा करने के rules तो guys इसका पहला rule है जब किसी words में जी के बाद a, o, u या consonant आए तब जी का उच्छारा ga होता है जैसे guess, guess, gap, gang, gate तो guys इन सभी words में जी के बाद a, e, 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 in जी को उच्छारा ga हुआ है इसी तरह से gold, gold, got, gone, god तो guys इन सभी words में जी के बाद o, e, e, इसलिए जी का उच्चारा गा हुआ है, इसी तरह से गन, गल्फ, गम, गास, गैस्ट, तो guys इन सभी words में जी के बाद यू आया है, इसलिए जी का उच्चारा गा हुआ है, इसी तरह से ग्रीन, ग्रेट, एंगल, टिगर, ग्रेट, तो guys इन सभी words में जी के बाद कंसुनेंट आया है, इसलिए जी का उच्चारा गा हुआ है, तो guys अब आप समझ गए होंगे जी के बाद ए, ओ, यू या कंसुनेंट हो, तब जी का उच्चारा गा होता है, जब किसी वर्ड में जी के बाद ए, आई, वाई, आए, तब जी का उच्चारा गा होता है, जैसे जेंडर, एजेंट, अजेंट, जेंटल, जनरल, एज, वर्ड, सर्ज, रिफ्यूज, केज, तो काईस इन सभी वर्ड में जी के बाद ए, आई, आई, इसलिए जी का उच्चारा जा हुआ है, इसी तरह से, जेंडर, जेंट, डिजेंट, लोजिक, तो काईस इन सभी वर्ड में जी के बाद आई, आई, इसलिए जी का उच्चारा जा हुआ है, इसी तरह से, एनर्जी, जिम, जिलोजी, जिपसी, जाईरेट, तो काईस इन सभी वर्ड में जी के बाद आई, इसलिए जी का उच्चारा जा हुआ है, तो काईस अब आप समझ गहूंगे कि जी के बाद इ, आई, वाई हो, तब जी का उच्चारा जा होता है, लेकिन काईस इस रूल के कुछ एक्सेप्शन हैं, जो इस रूल को फॉलो नहीं करते हैं, जैसे, हंगर, टारगेट, गेर, गेट, गेज, गेल्ड, तोगेदर, फिंगर, गिमेक, गिविन, गेल्ड, गिमलेट, गर्डल, गर्थ, गेब, गिफ्ट, तो गाईस यह है कुछ एक्सेप्शन जो रूल को फॉलो नहीं करते हैं, जब किसी वर्ड्ट में डवल जाए, तब डवल जी का उच्चारण गाउता है है, जैसे, देगर, जैगड, रेगड, सैगी, हाड़, ट्रीगार। तो गाईस इन सभी वर्ड्ट में डवल जी आया है और डवल जी का उच्चारण गाउता है, गाइस डबल जी का उच्चारा हमेशा गा होता है कभी जार नहीं होता है गाइस जब हिंग्लिस वर्ट्स में जी के बाद एच आए तब जी एच का उच्चारा गा होता है जैसे रगू, मेगना, रागव, मेगराज, गंस्याम तो गाइस इन सभी वर्ट्स में जी एच आया है और जी एच का उच्चारा गा होता है तो गाइस जो हिंग्लिस वर्ट्स होते हैं उनमें जी एच का उच्चारा गा होता है Guys, जब English words में short sound vowel के बाद जी एच आए, तब जी एच का उच्छा रड़ फा होता है जैसे rough, cuff, laugh, tough, trough, suff तो guys, इन सभी words में short sound vowel के बाद जी एच आया है इसलिए जी एच का उच्छा रड़ फा होगा है तो guys, याद रखना कि जब short sound vowel के बाद जी एच आया है तो जी एच का उच्छा रड़ फा होगा guys, जब किसी words में long sound vowel के बाद जी एच या जी एच टी आये तब जी एच सालेंट रहता है जैसे हाई, साई, थाई, थो, वे, डो, वो, पिलो, इनवे, थिरो तो guys, इन सभी words में long sound vowel के बाद जी एच आया है इसलिए जी एच सालेंट है तो guys, याद रखना कि जब long sound vowel के बाद जी एच आये तब जी एच सालेंट रहेगा इसी तरह से लाइट, नाइट, फाइट, माइट, ब्राइट, राइट, एट नौटी, टॉट, डॉटर, ओर्ट, स्ट्रेट, डॉट, फ्राइट तो guys, इन सभी words में long sound vowel के बाद जी एच टी आया है इसलिए जी एच सालेंट है Guys, जब किसी word में जी के बाद एन आये तब जी सालेंट रहता है जैसे sign, design, regime, ness, norm, malign, poignant, campaign, align, net तो guys, इन सभी words में जी के बाद एन आया है इसलिए जी सालेंट है Guys, अब समझ गए होंगे कि जब जी के बाद एन आये तो जी सालेंट रहता है जी का उच्चारण नहीं होता है Guys, जब किसी word के अंत में जी एम आये तब जी सालेंट रहता है जैसे, paradigm, film, symptom, epodham तो guys, इन सभी words के अंत में जी एम आया है इसलिए जी सालेंट है Guys, अब आप समझ गए होंगे कि जब किसी word के अंत में जी एम आये तब जी सालेंट रहता है तो guys, इस वीडियो फिलाल इतना ही वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट केजिए चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब केजिए थैंक यू फूर वाचिंग माई वीडियो दो प्लीज किया है